तो हाई फ्रेंड्स आपने भी कभी ना कभी ये नोटिस किया होगा कि जब आप किसी के नमबर पे कोल करते हो तो आपको ट्रिंग ट्रिंग वाली सिंपल रिग्टोन की जगए कोई ना कोई गाना सुनाई देता है बात तो सहीए तो आज के इस वीडियो में हम इसी के बारे में बात करेंगे कि कैसे आप अपने नमबर पर कोई भी गाना यानि कि कोई भी सोंग सेट कर सकते हो जिससे कि जब भी आपको कोई कोल करेगा तो उसको वो गाना सुनाई देगा इसके लिए आपको अपने नमबर पे color tunes activate करनी होगी कई लोग color tune को outgoing ringtone भी बोल देते हैं तो उसमें आप confuse मत हो जाना और हर sim के नमबर के लिए color tune activate करने के लिए अलग-अलग तरीके होते हैं जैसे कि जियो के लिए अलग, air tell के लिए अलग और Vee के लिए अलग Vee जो ये company है ये Vodafone और idea दोनों से मिलके बनी है तो आज के इस वीडियो में हम इन सभी के बारे में बात करेंगे चाहिए आपके पास किसी भी company की sim हो तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब भी कर देना अगर आपको वीडियो पसंद आई आपके पास जिस भी company का sim है सबसे पहले तो आपको उसके according प्ले स्टोर से एप डाउनलोड करना है अगर आपके पास जियो का sim है तो आपको माई जियो अप डाउनलोड कर लेना है अगर आपके पास एरटैल का sim है तो आपको विंक म्यूजिक डाउनलोड कर लेना है और अगर आपके पास Vodafone Idea या फिर V.I. का सीम है तो आपको V.E. App डाउनलोड कर लेना है तो अभी मैं फटाफट से इन टीनो एप्स को डाउनलोड कर लेता हूँ क्योंकि भाई मुझे तो इन टीनो के बारे में बताना है तो चलिए सबसे पहले हम शुरू करते हैं जियो से जियो में कालरटून सेट करने के लिए आपको सबसे पहले My Geo ओपन करना है और यहाँ पे आपना वो जियो का नमबर डाल दीजिए जिस पे आपको कालरटून सेट करनी है और उसके बाद Login पे क्लिक कर दीजिए और फिर यहाँ पे आपसे जो भी Permission मांगता है वो सभी आपको Allow कर दीनी है उसके बाद आपके Geo नमबर पर जो OTP आएगा वो आपको यहाँ पे Enter करके Submit OTP पे क्लिक कर देना है और उसके बाद यहाँ से Proceed पे क्लिक करके यह Permission इसे Allow कर दीजिए और यह भी Allow कर दीजिए और फिर आपके सामने कुछ ऐसा Page Open हो जाएगा यहाँ पे उपर आपको एक Music का Option मिलेगा तो उसके आपको क्लिक कर देना है और उसके बाद यहाँ पे आपको भूट सारी Song, Albums मिल जाएंगी जिनमें आपको भूट से अच्छे-च्छे Song मिलेंगे तो अभी मैं यहाँ से आपको Pushpa Bhau की Album Open करके दिखा देता हूँ तो जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे Pushpa Movie के सारे Songs दिये हुए हैं यहाँ से किसी भी Song पे क्लिक करके आप उसे सुन सकते हैं और उसके बाद यहाँ से जो भी Song आपको Color Tune पे Set करना हो उसके सामने जो आपको यह 3 dots मिलते हैं इन पे आपको क्लिक कर देना है और फिर Set Geo Tune पे क्लिक कर दीजिए और उसके बाद आपके सामने इसी Song की बहुत सारी Geo Tunes आ जाएंगी तो इनको आप बारी-बारी से Play करके सुन सकते हो और जो भी Color Tune आपको अच्छी लगे उसको Select करके Set Geo Tune पे क्लिक कर दीजिए और उसके बाद आपके Geo नमबर पर Color Tune सेट हो जाएगी लेकिन अगर आपको इन albums के किसी भी Song में मजा नहीं आ रहा है तो यहाँ से सर्च बार पे क्लिक करके आप अपना Favorite Song सर्च कर सकते हैं और उसके बाद यहाँ से Song पे क्लिक कर दीजिए और फिर यहाँ से आप Geo Tune वाले बटन पे क्लिक करके Color Tune को सेट कर सकते हो और कई Song के लिए आपको यह सेट Geo Tune वाला उप्षन फीका देखने को मिलता है और आप इस पे क्लिक नहीं कर पाएंगे तो इसका मतलब आप इस गाने को Color Tune पे सेट नहीं कर सकते हैं क्योंकि Geo ने अभी तक इस गाने की Geo Tune नहीं बनाई है और इसको लेके Google पे या फिर YouTube पे सर्च करने का कोई फाइदा नहीं है क्योंकि ऐसे गानों की Color Tune आप तो क्या कोई भी सेट नहीं कर सकता है जब तक कि Geo उस गाने की Geo Tune प्रोवाइड नहीं करवा देता है आप चाहों तो यहां से कोई और गाना अपनी Color Tune पे सेट कर सकते हो नहीं तो आपको सिरफ इंतजार ही करना पड़ेगा तो चलिए फ्रेंट्स अभी हम आगे बढ़ते हुए बात करते हैं Airtel के बारे में तो Airtel नमबर पर Color Tune सेट करने के लिए आपको सबसे पहले Wink Music एप को ओपन करना है और फिर यहां से Continue with Mobile नमबर पे क्लिक कर दीजिए और उसके बाद यहां पे अपना Airtel Mobile नमबर डाल के आपको Next पे क्लिक कर देना है और फिर आपके नमबर पे जो भी OTP आता है वो आपको यहां पे डाल के दुबारा से Next पे क्लिक कर देना है और उसके बाद आपके सामने कुछ ऐसा पेज ओपन हो जाएगा और यहां पे नीचे आपको एक Option मिलता है Hello Tunes का तो इस पे आपको क्लिक कर देना है और उसके बाद आपके सामने यहां पे बहुत सारे Songs आ जाएंगे जिनको आप अपने Airtel नमबर की Color Tunes पर Set कर सकते हो तो यहां से जो भी गान आपको Color Tunes पर Set करना हो उसके लिए बस आपको एक बार Song पे क्लिक करना है और उसके बाद आपको उस गाने की सभी Hello Tunes यहां पे Show करके दिखा देगा और यहां से इन Tunes को Play करकर के सुन लीजिए और जो भी टून आपको अच्छी लगे उसको Select करके Set Hello Tunes पे क्लिक कर दीजिए और आपकी Color Tunes सेट हो जाएगी और आप चाहो तो यहां से आप अपना कोई भी Favorite Song भी सर्च कर सकते हो और यहां से भी Song की Color Tunes सेट करने के लिए आपको गाने पे क्लिक करना है और उसके बाद Tunes को Select करके Set Hello Tunes पे क्लिक कर दीजिए और अगर आप यहां से वैसे ही किसी Song को Play कर लेते हो तो उसके नीचे भी आपको एक यह Hello Tunes का बटन मिल जाता है तो इस पे क्लिक करके भी आप Color Tunes सेट कर सकते हो लेकिन भाई कई लोगों के साथ कुछ ऐसा भी होता है कि वो रिचार्ज करवाने के बाद भी अपनी Color Tunes सेट नहीं कर पाते है उनको फिर भी यहां सेट हलो टून की जगाए Get Premium का Option मिलता है कि पहले आपको प्रीमियम लेना पड़ेगा उसके बाद आप हलो टून सेट कर सकते हो और यह सब देखके उनको लगता होगा तो अगर भाई आपके साथ भी कुछ ऐसा हो रहा है तो आपको चिंता नहीं करनी है कि ऐसा इसलिए होता है कि जब आप रिचार्ज करवाते हो तो उसके साथ जो आपको फ्री हलो टून्स का रिवोर्ड मिलता है उसको एक्टिवेट होने में तीन से चार घंटे लग जाते हैं तो तब तक आपको वेट करना है जब तक आपके पास ये वाला मैसिज नहीं आजाता है ये मैसिज एरटैल की तरफ से आएगा और इसमें लिखा होगा और ये मैसिज आने के बाद आप फ्री में अपनी कालर टून सेट कर पाएंगे तो चलिए फ्रेंट्स अभी हम बात कर लेते हैं वी आई वोड़ाफोन और आइडिया के बारे में तो इन में से किसी भी सीम पे कालर टून सेट करने के लिए आपको वी आई एप ओपन कर लेना है और यहाँ पे भी आपको वैसे ही वी आई वोड़ाफोन या फिर आइडिया जो भी आपका नमबर है वो आपको यहाँ पे डाल के सेंड ओटीपी पे क्लिक कर देना है और उसके बाद जो भी आपके पास OTP आएगा वो यहाँ पे डालके login वाले बटन पे क्लिक कर दीजी और उसके बाद यहाँ पे फिर आप से जो भी ये permission मांगता है वो आपको allow कर देनी है और यहाँ से इस ad को cut कर दीजी और उसके बाद यहाँ पे right में slide करते जाओ करते जाओ और आपके सामने ये color tune का option आ जाएगा तो इस पे आपको click कर देना है और उसके बाद वैसे तो आपको यहाँ पे भूछ सारे songs मिल जाते हैं जिनको आप color tune पे set कर सकते हो और यहाँ पे ऊपर आपको search का button मिल जाता है जहां से आप song search कर सकते हो लेकिन भाई इन सब चीजों का कोई फाइदा नहीं है क्योंकि जैसे ही आप color tune set करने के लिए set वाले button पे click करते हो तो सारा मजा किरकिरा हो जाता है क्योंकि वी आई नंबर पे color tune set करने के लिए आपको पैशे देने पड़ते हैं और यहाँ पे कोई भी ऐसा song नहीं है जिसको आप free में color tune पे set कर सकते हो यहाँ पे कोई भी color tune set करने के लिए आपको 49 रुपे परती माह यानि की 49 रुपीज पर मांच देने पड़ेंगे अगर आपको लगता है कि तो आप color tune पर चेज करके अपने नंबर पे set कर सकते हो नहीं तो भाई भालतू में पैसे खर्च करने की कोई जरूरत नहीं है क्योंकि वैसे भी आपके पास calls तो आ ही जाती है लेकिन अगर आप यहाँ से home button पे click करके थोड़ा सा उपर slide करते हो तो यहाँ पे आपको यह कुछ profile tune मिल जाती है जिनको आप free में अपनी color tune पे set कर सकते हो अभी आप पूछोगे कि यह profile tune की स्खेथ की मूली है मैं आपको क्या ही बताऊं कि यह profile tune क्या है यह तो 30 है बिल्कुल सही बोले आप खुद ही सुनके देख लो और अगर अभी भी आपको यह tunes अपनी color tune पे लगानी है तो उसके लिए आपको सबसे पहले यहाँ से 1 hour वाले option पे click करके यहाँ से time select कर लीजिए कि कितने time के लिए आपको यह color tune रखनी है और उसके बाद tick वाले icon पे click कर दीजिए और फिर यहाँ से आपको set वाले option पे click कर देना है और उसके बाद यहाँ से okay कर दीजिए और आपकी यह color tune set हो जाएगी तो ऐसे ही आप भी फ्रेंट्स अपने जियो एटल या फिर वी आई के नमबर के लिए color tune set कर सकते हो तो चलिए फ्रेंट्स यही था फिलाल की वीडियो में वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को like कर दीजिए और चैनल को subscribe भी कर देना अगर वीडियो से आपकी कोई भी help हुई हो तो चलिए दोस्तों मिलते हैं किसी नए वीडियो में सब तक के लिए bye bye take care and peace out